Hello and welcome back to Abhyuday Classes UP. So again आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं UPP Police Constable के हिंदी के पेपर का आपके लिए लेकर आए प्रैक्टिस सेट करेंगे क्वेश्चन हम। तो चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ एक बार से Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब और वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो बिना टाइम व्यर्थ किए देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में हमसे पूछा है, जन रंजन मंजन धनुज मनुज रूप सुरभूप विश्व बदर इव धृत जोवत सोवत सूप में कौन सा अलंकार है? आपको बताना है कि इसमें कौन सा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है, अन्योक्ति अलंकार है या यमक अलंकार है। ओके, तो बताएँगे इसमें कौन सा अलंकार है। जैसा कि हमने समझा हुआ है अपने पिछले वीडियोस में, हर एक वीडियोस में हमने अलंकार ये सारी चीजें समझी हुई हैं। जहाँ पे हमारा वर्डों की आवृत्ति या शब्दों की आवृत्ति होती है वहां पे हम क्या करते हैं, अनुप्रास अलंकार होता है हमारा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जन, रंजन, मंजन, दनुज, मनुज, रूप, सुरभूप, यहाँ पे आपको आवृत्ति बार बार दिख रही है वर्डों की। तो यहाँ पे कौन सा अलंकार है, यहाँ पे साफ है कि हमारा अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। तो सही विकल्प क्या है, दूसरा हमारा एकमात्र सही विकल्प है। उत्प्रेक्षा अलंकार कब होता है, जब मैंने आपको बताया हुआ है जनु जानो जनहु मनु मानो मनु, ये सारे वर्ड जहाँ पे आए वहां पे कौन सा अलंकार, सीधे हम उत्प्रेक्षा अलंकार के साथ जाते हैं। उसके बाद यमक अलंकार, जहाँ पे आपको एक से अधिक बार एक शब्द आए पर क्या होता है और जो होता है उसका अलग अलग आता है, वहां पे यमक अलंकार होता है। जैसे कि एग्जाम्पल हमने बचपन से ही पढ़ा हुआ है, याद है हमें, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिका, इसमें क्या है कनक कनक जो शब्द है वो दो बार आया है पर दोनों का अर्थ अलग अलग है, ठीक। तो यहाँ पे यमक अलंकार होता है। और अन्योक्ति कब होता है, जब कोई बात सीधे ना कह के क्या होता है दूसरे के सहारे कही जाती है, वहां पे अन्योक्ति अलंकार होता है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया हो। एक चीज और इसमें हम समझ लेते हैं, अलंकार के कितने भेद होते हैं, अलंकार के तीन भेद होते हैं, इस चीज को भी आप ध्यान में रखेंगे। कौन कौन से होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। कौन कौन से, शब्दा, अर्था और उभयालंकार। अब इसमें भी हमसे पूछा जाता है कि शब्दालंकार के भेद कौन से हैं और अर्थालंकार के भेद पूछा जाता है। तो शब्दालंकार के भेद आप लिख लेंगे कहीं नोट करके, अनुप्रास, यमक, श्लेष, पुनरुक्ति, वीप्सा, वक्रोक्ति, ये सारे क्या हैं, ये शब्दालंकार के भेद हैं। उसके बाद अर्थालंकार के भेद कौन कौन से होते हैं, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा, प्रतीप संदेह, विभावना, ये सारे क्या हैं, अर्थालंकार के भेद हैं। तो इस चीज को भी आप कहीं नोट कर लेंगे। एक बार से और रिवीजन कर लेते हैं, इसको हम देख लेते हैं शब्दालंकार के कौन कौन से, इसमें हम एग्जाम्पल जो है हमारा ऑप्शन इसी में समझ लेते हैं। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या है, ये अर्थालंकार का भेद हो गया, ठीक। अनुप्रास अलंकार क्या है, ये शब्दालंकार का भेद है। और उसके बाद यमक भी क्या है, शब्दालंकार का ही भेद है। ये सारी चीजों को भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो पर बारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी छबे उर्वशी समान, में कौन सा अलंकार है? अब आपको मैंने स्टार्टिंग के पहले क्वेश्चन में ही बता दिया है, तो आप बता सकते हैं इजीली। अनुप्रास अलंकार है, यहाँ पे कहीं भी हमको वर्णों की आवृत्ति नहीं दिख रही है तो अनुप्रास होगा नहीं। श्लेष है, वक्रोक्ति है या यमक अलंकार है, तो बताएंगे। आपके पास तीन ही विकल्प है, तीनों में से बताएंगे कौन सा विकल्प सही होगा। कृष्ण कहते हैं कि हे सुजान राधिके, तुम यह समझ लो कि मैं तुम्हारे रूप मतलब कि सौंदर्य पर उर्वशी जैसी नारी को भी न्यौछावर कर सकता हूँ। मतलब कि क्या है, यहाँ पे उर्वशी शब्दों की आवृत्ति, यहाँ पे उर्वशी शब्द दोबारा है, तो एक उर्वशी का क्या अर्थ होता है, एक अति सुंदर मानी गई अप्सरा जो है वो उर्वशी है, और एक उर्वशी का अर्थ है कि हृदय में बसी हुई। तो अब यहाँ पे आपको क्या है इसकी व्याख्या कि कृष्ण कहते हैं कि हे सुजान राधिके, तुम यह समझ लो कि मैं तुम्हारे रूप सौंदर्य पर उर्वशी जैसी नारी को भी न्यौछावर कर सकता हूँ। कारण यह है कि तुम तो मेरे हृदय में उसी प्रकार निवास करती हो। मतलब कि यहाँ पे दूसरे उर्वशी का क्या है कि हृदय में बसी हुई या निवास करना। उर मतलब कि क्या होता है, उर मतलब हृदय, ठीक। तो यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा, यमक अलंकार होगा। तुम मेरे हृदय में उसी प्रकार निवास करती हो जिस प्रकार उर्वशी नामक आभूषण हृदय में निवास करता है। यहाँ पे हमारा स्पष्ट है कौन सा अलंकार होगा, यहाँ पे यमक अलंकार हो जाएगा। एकमात्र सही विकल्प है चौथा। ठीक है, समझ में आया। आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पर अपने। उससे पहले एक बार यहाँ पे हमें अनुप्रास अलंकार पता है क्या होता है, कब होता है, यमक भी पता है, श्लेष, श्लेष अलंकार कब होता है, इस चीज को एक बार देख लेते हैं। श्लेष का अर्थ होता है चिपका हुआ, मतलब कि एक शब्द हो पर अनेकार्थी उसके शब्द हो, अनेकार्थी शब्द का प्रयोग हो, उसका कई अर्थ हो, वहां पे श्लेष अलंकार होता है। ठीक है। और उसके बाद रूपक अलंकार क्या होता है, चरण कमल बंदो हरिया, ये एग्जाम्पल मैंने दिया था आपको। बीच में योजक चिन्ह मिलेगा, योजक चिन्ह कैसे होता है, ऐसे योजक चिन्ह होता है। तो चरण कमल बंदो हरिराई, इस प्रकार का जहाँ पे आपको मिले वहां पे रूपक अलंकार होता है। उपमा कब होता है, सा सी से सम समान तुल्य, ये सारे वर्ड जहाँ पे आपको मिले वहां पे उपमा अलंकार के साथ जाएंगे। अतिशयोक्ति अलंकार में होता है बढ़ा चढ़ाकर वर्णन करना। तो इस प्रकार आप ध्यान में रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरे नंबर का प्रश्न पूछा है हमसे, आसमान में बिजली चमक रही है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची है। आपको पर्यायवाची बताना है कि बिजली का क्या होगा, रजनी होगा, चंचला होगा, दिवाकर होगा या नीरद होगा। तो बिजली का जो पर्यायवाची होता है वो चंचला होता है। ठीक है, निर्वात का समानार्थी शब्द है। निर्वात का समानार्थी शब्द क्या है? भ्रम है, विवाद रहित है, बिना हवा वाला है या बुराई है? बताएंगे निर्वात का समानार्थी शब्द क्या है। तो पवन से रहित, यानी कि निर्वात का समानार्थी शब्द क्या होगा? बिना हवा वाला। एकमात्र सही विकल्प क्या है? तीसरा हमारा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जंगल का पर्यायवाची नहीं है? आपको बताना है कि जंगल का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। इस चीज को आप ध्यान में रखेंगे, क्या पूछा है आपसे क्वेश्चन, नहीं है या है। तो सबसे पहले तो जंगल का क्या पर्यायवाची होता है ये अगर हमें पता होगा तो क्या नहीं है वो हम छांट लेंगे। ओके, तो जंगल का जो पर्यायवाची होता है वो अरण्य भी होता है, कानन भी होता है और विपिन भी होता है। ये सारे तो जंगल के पर्यायवाची हो गए हैं। तो हमसे पूछा है क्या नहीं है, तो विपन्न जो है वो जंगल का पर्यायवाची नहीं है, वो हीन का पर्यायवाची है। ठीक, कुप्रभाव का विलोम शब्द निम्न में से क्या है? आपको बताना है कुप्रभाव का विलोम शब्द क्या है। कुप्रभाव, तो इसका विलोम शब्द प्रभाव होगा, प्रभाव ही होगा या दुष्प्रभाव होगा। इसका पर्याय जो विलोम होगा वो सुप्रभाव होगा। ओके, विराट का विलोम शब्द है। विराट का विलोम शब्द बृहद होगा, बृहत होगा, छोटापन होगा या क्षुद्र होगा, बताएंगे। तो विराट का जो विलोम शब्द है वह है क्षुद्र। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें पूछा है हमसे निम्नलिखित में से लोकोक्ति जस दुल्हा तस बनी बारात का क्या अर्थ है। आपको बताना है कि जस दुल्हा तस बनी बारात का क्या अर्थ होगा। जो उपकार करे उसका अहित करना, या जितना खर्च करोगे वस्तु उतनी अच्छी मिलेगी, या घर में आने वाले का सत्कार करना चाहिए, या जैसे मुखिया जैसा मुखिया वैसे ही अन्य साथी। तो यहाँ पे हो जाएगा जस दुल्हा तस बनी बारात का अर्थ जैसा मुखिया वैसे ही अन्य साथी। ठीक है, ले दही दे दही लोकोक्ति का सही अर्थ है। आपको बताना है इसमें भी लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा। ले दही दे दही का एक से बढ़कर एक होगा, कुछ मतलब न रखना, या बराबर का सौदा, या गरज का सौदा। तो ले दही दे दही का जो सही अर्थ होता है वो होता है गरज का सौदा। एकमात्र सही विकल्प क्या है हमारा? चौथा। ठीक है, दसवां नंबर का क्वेश्चन पूछा है हमसे निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। आपको बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग है। पुल्लिंग स्त्रीलिंग ये आपसे एग्जाम में पूछता है। वचन क्या किया जाता है? दिया जाता है, हानि होती है, प्यास लगती है, बचत की जाती है। तो ये सारे क्या है? स्त्रीलिंग है। पुल्लिंग क्या है? वचन है। ओके, इस तरह आप बोल के मन में ही चाहें तो आप बोल के एक बार चेक कर लेंगे पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है शब्द। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो स्त्रीलिंग रूप वाला विकल्प है। आपको बताना है कि स्त्रीलिंग रूप वाला कौन सा विकल्प है। अब अभी हमसे पुल्लिंग पूछा था, अब क्या पूछ रहा है? स्त्रीलिंग। तो फिर एक बार से हम बोल के चेक करेंगे। कमर क्या है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग, ये आप बताएंगे। होठ, चीन, बुधवार बताएंगे।
तो इसमें कमर क्या है? ये स्त्रीलिंग है, ठीक। कमर क्या होती है? टूट जाती है, कमर में मोच आ जाती है, होठ फट जाता है, ये सारे पुल्लिंग है और कमर जो है वो स्त्रीलिंग है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें पूछा है हमसे निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुवचन है? कौन सा शब्द बहुवचन है ये आपको बताना है। पुस्तक है, पौधा है, लड़का है या प्राण है? तो हमें पता है प्राण जो है ये हमेशा ही बहुवचन होता है। प्राण, आंसू, बाल, ये सारे क्या है? बहुवचन है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? सही नहीं है आपको बताना है कौन सा जोड़ा सही नहीं है। लता लताएं, घोड़ा घोड़े, किताब किताबें, सखी सखियां। तो इसमें जो सखी का सही यहाँ पे जोड़ा बनाया है, सखी का बहुवचन सखियां नहीं, ऐसे जो छोटी की मात्रा होती है वो सखियां पे होती है, ठीक। तो एकमात्र सही विकल्प क्या है? ऑप्शन नंबर फोर हमारा सही है उत्तर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हेडमास्टर ने लपक कर मेरी गर्दन दबोच ली। यहाँ पे आपको गद्यांश पढ़ के उत्तर देना है, ठीक। तो एक बार से गद्यांश पढ़ेंगे फिर उत्तर देंगे। मैंने पढ़ा हुआ है, एक बार से आप भी पढ़ लेंगे, उसके बाद हम क्वेश्चन देखते हैं। खाई शब्द का लिंग क्या है? पहला क्वेश्चन हमसे पूछा है खाई शब्द का लिंग क्या है? पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है या ज्ञात नहीं किया जा सकता है। तो अभी हमने स्त्रीलिंग पुल्लिंग वाला क्वेश्चन किया, तो आई होप आप इसको कर लेंगे। तो खाई जो है वो क्या है? स्त्रीलिंग है। ये बिना, ये चीज़ें आप बिना पढ़े, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं गद्यांश में जो आप बिना क्वेश्चन पढ़े कर सकते हैं सॉल्व। तो ये जो है हमारा प्रश्न, ये बिना गद्यांश पढ़े ही हम कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आप एक बार गद्यांश पढ़ लेंगे और उसके बाद जो बाकी के क्वेश्चन होंगे उसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमसे खाई का लिंग पूछा है, तो अभी हमने क्वेश्चन किया हुआ था, तो हमें पता है कि खाई क्या होती है, ये एक प्रकार का स्त्रीलिंग शब्द है। आप मन में एक बार इसका वाक्य बना के भी सोच सकते हैं, जैसे नदी के उस तरफ खाई है, ये अपने आप में क्या है? स्त्रीलिंग है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कुछ प्रत्यय और उपसर्ग के भी क्वेश्चन होते हैं, वो भी आप बिना गद्यांश पढ़े सॉल्व कर सकते हैं। गद्यांश के अनुसार लेखक किस बात को कभी नहीं भूल पाया, ये आपको बताना है। तो ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको एक बार से गद्यांश पढ़ना ही पड़ेगा और एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लेके गद्यांश को पढ़ लेंगे, उसके बाद ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हमने पढ़ा हुआ है तो हमें पता है कि गद्यांश के अनुसार लेखक किस बात को नहीं भूल पाया था, पिता द्वारा दिखाए गए साहस और हौसले को। आपको यहीं पे मिल जाएगा ये आंसर, यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन कालीराम हेडमास्टर ने गाली देकर मेरे पिताजी को धमकाया यहाँ पे, लेकिन पिताजी पर धमकी का कोई असर नहीं हुआ। उस रोज जिस साहस और हौसले से पिताजी ने हेडमास्टर का सामना किया, मैं उसे कभी नहीं भूल पाया। और यही क्वेश्चन हमसे पूछा था, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार प्रश्नों का सही उत्तर दें। समूह में, समूह से भिन्न शब्द है, समूह से भिन्न कौन सा शब्द है? टहनियाँ हैं, आंखें हैं, आंसू हैं, झाड़ू हैं।
तो समूह से जो भिन्न शब्द है वो क्या है? झाड़ू है। टहनियाँ, आंखें, आंसू, ये सारी चीजें आप गद्यांश पढ़ेंगे तो आपको मिलेंगी। हिंदी किस परिवार की भाषा है? आपको बताना है कि हिंदी किस परिवार की भाषा है। काकेसी की है, पापुई की है, भारोपी की है या सामी हामी की है? तो हिंदी जो है वो है भारोपीय परिवार की भाषा। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखेंगे, कहीं नोट कर लेंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है, किस कवि को भारतीय आत्मा कहा जाता है? ये भी हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज़ को भी आप नोट कर लेंगे अच्छे से कहीं डबल ट्रिपल स्टार लगा के, ठीक है। तो जो माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं इनको एक भारतीय आत्मा कहा जाता है, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत महाकाव्य की रचना किस भाषा या बोली में की थी? अवधी में की थी, मैथिली में की थी, छत्तीसगढ़ी में की थी या मगधी में की थी? तो इसका जो सही विकल्प होगा हमारा पहला होगा, मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत जो महाकाव्य उसकी रचना अवधी में की थी, ठीक। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है हमारा, बाढ़ के कारण जान मान जान माल की भारी डैश है हो चुकी थी, क्या हो चुकी थी? तबाही हो चुकी थी, विनाश लीला हो चुकी थी, रंजिश हो चुकी थी या उगाही हो चुकी थी? तो जो है यहाँ पे सही विकल्प क्या बनता है हमारा, बाढ़ के कारण जान माल की भारी तबाही हो चुकी थी, तबाही होती है, ठीक। ये सारे ऑप्शन गलत हैं। सो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। आपने कितना स्कोर किया ये वीडियो के अंत में आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, आपने कितना स्कोर किया है पूरे क्वेश्चन में और आपको कितना समझ में आया है ये भी आप चाहें तो बता सकते हैं। सो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। जाते वक्त Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आई हो आपको तो लाइक और शेयर भी प्लीज़ करते जाइएगा। Okay, thank you.